तो वीडियो से पहले मैं आपको छोटा सा डिस्क्लेमर दे दूं, जितने भी Samsung के हार्डकोर फ़ैन हैं वो इस वीडियो को स्किप कर सकते हैं, जितने भी Samsung लवर हैं, फ़ोन यूज़ करते हैं Samsung का और आगे फ्यूचर में भी Samsung का फ़ोन लेना चाहते हैं वो इस वीडियो के साथ बने रह सकते हैं। तो मैं आपको यहाँ बताने वाला हूँ कि भैया Samsung की जो जे सीरीज़ है, J two, J two six और J two pro, ये तीनों फ़ोन इंडिया के अंदर सबसे ज़्यादा बिकने वाले फ़ोन है रेडमी की नोट सीरीज़ के बाद, क्योंकि सबसे दस हज़ार रुपये से कम यहाँ पर हम बात करने वाले हैं। दस हज़ार रुपये से कम प्राइस रेंज में सबसे ज़्यादा फ़ोन यहाँ पर पहले रेडमी का नोट सीरीज़ बिकी है, उसके बाद Samsung की जे सीरीज़ आती है। नोट सीरीज़ में मैं आपको बता दूं कि नोट फाइव, नोट सिक्स प्रो और नोट फोर और यहाँ पर नोट थ्री, ये सभी इसमें शामिल हैं, तो ज़्यादा कंफ्यूज ना हो। और Samsung इस समय इंडिया की काफ़ी पॉपुलर कंपनी है और पहले से ही पॉपुलर है, तो उसकी ब्रांड वैल्यू भी काफ़ी है, इसलिए Samsung अपने फ़ोन्स महंगे देता है, ये हम सब जानते हैं। लेकिन कितने महंगे देता है अपने प्राइस रेंज में, वो अब हम आज इस वीडियो में खुलासा करने वाले हैं। ऐसा नहीं कि मैं उनके कंप्यूटर में हैक करके सच्चाई निकल के लाया हूँ, सच्चाई आप सबके सामने है, बस आप लोग नोटिस नहीं करते। तो इस वीडियो को लास्ट तक देखिएगा, क्योंकि आज यहाँ पर आपकी आंखें खुलने वाली हैं इंडियन मार्केट में, और Samsung ऐसा क्यों कर रहा है और हम इस चीज़ को कैसे रोक सकते हैं, ये भी मैं इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ। तो चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं। मेरा नाम है MKSingh और आप देख रहे हैं allrounder MKSingh YouTube channel, जहां आपको मिलती हैं टेक ट्रैवल videos. ये पहले हम बात करते हैं Samsung के जो इस समय दस हज़ार रुपये से कम में प्राइस में आ रहा है जे टू प्रो, जो कि इस समय मार्केट में अवेलेबल है लगभग नौ हज़ार रुपये में। तो वहाँ पर आपको मिलती है दो सोलह। अब हम बात करते हैं यहाँ पर इनके कैमरे की, तो कैमरा यहाँ पर आपको फाइव मेगापिक्सल का मिलता है और बैक कैमरा यहाँ पर आपको मिलता है एट मेगापिक्सल का, जिसमें कोई भी पोर्ट्रेट मोड नहीं है। दूसरी बात हम यहाँ पर बात करते हैं इनकी बैटरी की। छब्बीस सौ एम एच की बैटरी आपको मिल रही है, जो कि मेरे ख्याल से पूरे दिन के लिए भी काफ़ी नहीं है, क्योंकि आजकल फोर जी का ज़माना है, बैटरी बहुत चलती है, मतलब बैटरी बहुत खर्च होती है यहाँ पर Samsung की और, और भी किसी कंपनी की हो। अगर आप फोर जी नेट यूज़ करते हैं और हमेशा अपने नेट को ऑन रखते हैं तो आपकी बैटरी छब्बीस सौ एम एच की मेरे ख्याल से पूरे दिन नहीं चल पाएगी। अब बात करते हैं यहाँ पर एंड्रॉयड वर्जन की। यहाँ पर आपको out of the box J two pro में मार्शमेलो मिलता है एंड्रॉयड सिक्स पॉइंट वन वर्जन, जो कि मेरे ख्याल से डेढ़ साल पुराना हो चुका है। अब हम बात यहाँ पर करते हैं इसकी मेन हाईलाइट यानी कि प्रोसेसर की, जो कभी भी ऑफलाइन मार्केट में एक शॉपकीपर आपको नहीं बताता और उल्टी सीधी बातें बता करके कि भैया नंबर वन हमारी डिस्प्ले है, नंबर वन हमारा ब्रांड है, ये सब बता करके आपको एक फ़ोन चेप देता है और आप उसको लेने के बाद दो तीन महीने खुश रहते हैं, उसके बाद आप उसको गाली देते हैं कि भैया कैसा फ़ोन मैंने ले लिया, मेरे दस हज़ार रुपये पानी में चले गए। क्योंकि दस हज़ार रुपये बहुत होते हैं, आप चार पाँच महीने की सेविंग करने के बाद ही दस हज़ार रुपये कलेक्ट कर पाएंगे। और इंडिया के अंदर एट्टी परसेंट लोग ऐसा ही करते हैं, अपनी चार पाँच महीने की सेविंग से एक दस हज़ार रुपये का फ़ोन खरीदते हैं। तो फ़ोन खरीदते वक्त उन्हें बहुत ज़्यादा दिमाग से काम लेना चाहिए। शॉप के ऊपर आपको कंफ्यूज करता है, तो हम यहाँ पर आपके कन्फ्यूजन को दूर करने के लिए बैठे हैं। हमारी वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, वीडियो को शेयर कर दीजिएगा अपने उन दोस्तों को जो कि Samsung के बारे में सोच रहे हैं फ़ोन लेने की। तो फिलहाल हम बात करते हैं यहाँ पर आगे इसके प्रोसेसर की। प्रोसेसर यहाँ पर आपको मिलता है वन पॉइंट फाइव गीगा हर्ट्ज़ पर क्लॉक्ड होने वाला स्प्रेडट्रम का। जी हाँ, स्प्रेडट्रम आपने नाम भी शायद सुना हो, कभी कभी सुना होगा और शायद ना ही सुना हो, क्योंकि ये वर्ल्ड की टॉप टेन में तो आता है, लेकिन शायद नौवें या दसवें नंबर पर ही आता है, इससे ऊपर इसकी कोई पोजीशन नहीं है, जबकि स्नैपड्रैगन आपका पहले। तो अब हम यहाँ पर आपको बता देते हैं कि भैया किस तरीके से आपको यूज़ करना है अपने माइंड फ़ोन को ख़रीदते वक्त। अब यहाँ पर जैसे कि आपको बताया मैंने कि स्प्रीड टर्म आपको यहाँ पर प्रोसेसर मिलता है जो कि क्वाड कोर है, ऑक्टा कोर नहीं है। आजकल के टाइम में ऑक्टा कोर प्रोसेसर हर किसी मोबाइल में मिल रहा है, चाहे वो मोबाइल छः हज़ार रुपये का हो या सात हज़ार रुपये का हो। यहाँ पर नौ हज़ार रुपये के फ़ोन में आपको एट मेगा पिक्सल का बैक कैमरा मिल रहा है। तो ये सब चीज़ें गलत हैं, और गलत क्यों हैं इसका हम कंपैरिजन करते हैं आप Redmi Y2 से, क्योंकि Redmi Y2 पूरे नौ हज़ार रुपये का है इस समय, इसी प्राइस रेंज में है, और वहाँ पर आपको तीन बत्तीस मिल रहा है। जी हाँ, यहाँ आपको दो सोलह मिल रहा है, वहाँ आपको तीन बत्तीस मिल रहा है। तो कंपेयर तो हम कर ही नहीं सकते, उसकी ब्रांड वैल्यू ज़्यादा है, इसकी ब्रांड वैल्यू कम है। लेकिन यहाँ पर भी हम अगर स्पेसिफिकेशंस की बात करें तब भी आप कंपेयर नहीं कर सकते, क्योंकि आपकी आंखें खुलने वाली हैं कि भैया नौ हज़ार रुपये में कहाँ पर हमें जीरो मिल रहा है और कहाँ पर हमें टेन मिल रहा है, क्योंकि मुझे ये जीरो टेन का ही फ़र्क दिखता है। अभी मैं आपको बता दूँ कि स्नैपड्रैगन का six twenty five two point zero giga hertz पर क्लॉक्ड होने वाला आपको प्रोसेसर मिलता है, जिस जो कि ऑक्टा कोर है। वहाँ पर क्वाड कोर मिलता है, यहाँ पर आपको ऑक्टा कोर मिलता है। क्लॉक्ड स्पीड वहाँ 1.5 गीगाहर्ट्ज़ मिलती है, यहाँ पर 2.0 गीगाहर्ट्ज़ मिलती है। तो अब आप खुद सोच सकते हैं कितना फ़र्क। कैमरा की बात करें तो 16 मेगापिक्सल का फ्रंट शूटर मिलता है विद फ्लैश, और बैक कैमरा जो आपको मिलता है, रियर कैमरा वो मिलता है twelve twelve plus five mega pixel का, जहाँ पर दोनों ही कैमरा में पोर्ट्रेट मोड का ऑप्शन है। सैमसंग में ऐसा कोई पोर्ट्रेट मोड का ऑप्शन आपको नहीं मिलता। जब आप मोबाइल खरीदते हैं तो आपको out of the box phone में एंड्रॉयड 8.0 यानी कि ओरियो का अपडेट मिलता है। और दूसरी बात यह है कि यहाँ पर आपको मिल जाती है तीन हज़ार एम एच की बैटरी, जो कि छब्बीस सौ एम एच की बैटरी से ज़्यादा है और काफ़ी ज़्यादा चल जाती है। तो अब आपने स्पेसिफिकेशन देख ली Redmi Y2 के, तो आप कंपेयर तो कर ही नहीं सकते। अगर सैमसंग ये सारी प्रोसेसर जो है, ये सब कुछ जितना स्पेसिफिकेशन यहाँ Redmi Y2 में दिया हुआ, अगर यही सारा स्पेसिफिकेशन सैमसंग अपने फ़ोन में देता है तो मैं गारंटी से कह सकता हूँ, बैट लगा सकता हूँ कि सैमसंग उस फ़ोन का प्राइस फिफ्टीन टू ट्वेंटी थाउजेंड के बीच में ही रखेगा। चलो Redmi Y2 कुछ लोग कहते हैं कि भैया इतना एस्टेब्लिश्ड हो चुका है इंडिया में भले ही, लेकिन उसकी ब्रांड वैल्यू नहीं है। अब बात कर लेते हैं ब्रांड वैल्यू की तरफ। जी हाँ, आ जाते हैं नोकिया पे। नोकिया की ब्रांड वैल्यू है, मान सकते हैं आप। रेडमी का मैंने एग्जांपल आपको इसलिए दिया क्योंकि आप ब्रांड वैल्यू की बात करेंगे। मुझे पता था कि आप लोग जितने भी देख रहे हैं ब्रांड वैल्यू माइंड में लाएंगे। नोकिया की ब्रांड वैल्यू है, वहाँ पर देखते हैं Nokia five point one plus ten thousand के आसपास आता है, इसका तीन बत्तीस मिलता है आपको। अगर वो भी दो सोलह लॉन्च करता तो लगभग नौ हज़ार रुपये के प्राइस रेंज में उसका दो सोलह वेरिएंट आता था। तो हम यहाँ पर कंपेयर कर सकते हैं। प्रोसेसर की बात करें तो वहाँ पर भी आपको मीडियाटेक का हीलियो पी सिक्सटी मिलता है, जो कि इस समय अगर मैं मानूँ अगर कोई six thirty six ten thousand में ना दे तो पी सिक्सटी बेस्ट प्रोसेसर है टेन थाउजेंड की प्राइस रेंज में, क्योंकि काफ़ी फास्ट है, अच्छा है, और यहाँ पर सब कुछ उस प्रोसेसर के अंदर बढ़िया है, कोई भी चीज़ बेकार नहीं कह सकते हम।
टेन थाउजेंड रुपीज़ के प्राइस रेंज के हिसाब से। काफ़ी स्मूथ एक्सपीरियंस है, गेमिंग का एक्सपीरियंस भी आपको काफ़ी अच्छा मिलेगा, जो कि आपको Samsung के स्पीड ट्रम्प के 1.5 गीगाहर्ट्ज़ में कभी नहीं मिलने वाला। वहाँ पर आपकी बैंड बज जाएगी गेम खेलते खेलते। पबजी को तो आप भूल ही जाओ, पबजी तो आप वहाँ पर इंस्टॉल भी नहीं कर सकते। अगर बात करें डिस्प्ले की तो वहाँ पर आपको 5 इंच की डिस्प्ले मिलती है, यहाँ पर आपको 6 इंच की डिस्प्ले मिलती है। और दूसरी बात करें यहाँ पर नोच है, वहाँ पर आपको नोच वगैरह कुछ देखने को नहीं मिलती है। यहाँ पर आपको डुअल कैमरा मिलता है, कैमरे के बैकग्राउंड में आपको मतलब बैक कैमरा जो मिलता है वो आपको मिलता है। यहाँ पर थर्टीन प्लस फाइव का पोर्ट्रेट मोड का ऑप्शन मिलता है, तो काफ़ी अच्छा यहाँ पर आपको कैमरा मिल जाता है। और बात करें बैटरी की तो वो भी तीन हज़ार से ऊपर की आपको यहाँ पर बैटरी मिल जाती है। तो जाहिर सी बात है कि यहाँ पर भी कंपेयर हम कर रहे हैं ब्रांड वैल्यू को ध्यान में रखते हुए। और अगर हम बात करें फ्रंट कैमरे की तो फ्रंट कैमरा यहाँ पर 8 मेगापिक्सल का मिलता है, जबकि वहाँ पर वो बैक कैमरा आपको 8 मेगापिक्सल का दे रहे थे। तो किसी भी जगह पर यहाँ पर नोकिया का 5.1 प्लस जो कि तीन बत्तीस में आता है, दस हज़ार रुपये की अपनी प्राइस रेंज को ब्रांड वैल्यू के हिसाब से स्पेसिफाई करता है, बिल्कुल सेटिस्फाई करता है आपको कि आप इस फ़ोन को दस हज़ार रुपये में अगर ख़रीदेंगे तो आपको बुरा नहीं लगेगा। लेकिन वहीं दूसरी तरफ Samsung आपको दस हज़ार रुपये में इतना बुरा फ़ोन दे रहा है कि आप अगर इसको ख़रीदेंगे तो आप परेशान हो जाएंगे। हालांकि फ्यूचर में वो इम्प्रूवमेंट कर सकता है, मैं इस बात की गारंटी नहीं ले सकता, लेकिन हम इस चीज़ को रोक कैसे सकते हैं, क्योंकि नोकिया भी पहले ऐसा ही था, लेकिन नोकिया अब सुधर चुका है, जबकि Samsung सुधरने का नाम नहीं ले रहा है। अब हम यहाँ बात करते हैं कि इसको हम रोक कैसे सकते हैं। अब भैया हम मान लीजिए हम कस्टमर्स हैं और हम कंज्यूमर हैं, हम जाते हैं खरीदने, कोई विदेश का बंदा हमारे पास आता है कोई सामान बेचने या बाहर का बंदा आता है, तो वो अपनी ब्रांड वैल्यू को थोप के हमें पाँच रुपये की चीज़ दस रुपये में दे जाता है और हम उस दस रुपये की चीज़ को बिना ना नुकुर किए खरीद लेते हैं। तो भैया उसकी तो बिक्री हो रही है ना, तो वो अपने उस पाँच रुपये की चीज़ को पाँच रुपये में क्यों बेचेगा, क्या फ़र्क पड़ रहा है उसे, क्योंकि उसकी तो बिक्री हो रही है। तो अगर आप उसकी बिक्री बंद करेंगे, उसकी बिक्री कम करेंगे, या फिर उसके साथ कुछ बोलेंगे कि भैया यार दस हज़ार दस रुपये में तो हमें कोई अच्छी सी चीज़ मिल जाएगी, आपके ये पाँच रुपये वाली चीज़ से अच्छा है, तो वो खुद लाइन पे आ जाएगा, सुधर जाएगा। तो इस समय बस मैं यही कहना चाहता हूँ कि Samsung के फ़ोन को अगर आप ख़रीदें तो उसके सिर्फ लुक को मत देखें, क्योंकि Samsung भी वीवो और ओप्पो की तरह ही बन रहा है। सिर्फ लुक आपको अच्छा दे रहा है, डिस्प्ले आपको अच्छी दे रहा है, और जो फ़ोन के अंदर है जिसकी तरह से जो पूरा मेन प्रोसीजर है, जिससे पूरा वर्क होता है फ़ोन के अंदर, जिस पर फ़ोन की परफॉर्मेंस डिपेंड करती है, वो सब बिल्कुल सड़ा हुआ दे रहा है। तो आपको लेने का क्या फ़ायदा, दस हज़ार रुपये आपके वेस्ट करना है। इससे अच्छा है कि आप कोई अच्छा फ़ोन लें, ब्रांड वैल्यू को इग्नोर करें और अच्छा सा फ़ोन लें अच्छे स्पेसिफिकेशंस में, क्योंकि आजकल बहुत सारे फ़ोन्स हैं मार्केट में, नई नई कंपनियां आ गई हैं। एसुस जेन फ़ोन की जो मैक्स प्रो एम टू आया है वो काफ़ी अच्छा फ़ोन है, मैक्स जो एम एसुस अच्छे अच्छे फ़ोन निकाल रहा है। उसके बाद रेडमी है, रियलमी है, हालांकि रियलमी भी काफ़ी अच्छा फ़ोन दे रहा है, तो और साथ में नोकिया भी आपको काफ़ी अच्छे फ़ोन प्रोवाइड करा रहा है, ऑनर के फ़ोन आ रहे हैं। तो इतना सब कुछ आपको मिल रहा है कंपटीशन में, लेकिन फिर भी लोग Samsung को ख़रीदते हैं। क्यों? क्योंकि उन्हें Samsung अच्छा लगता है, क्योंकि वो Samsung की ब्रांड वैल्यू को सोचते हैं। तो इसलिए भाई अगर आप लोग ख़रीदेंगे तो Samsung हमें ऐसे ही बेवकूफ़ बनाता रहेगा फ्यूचर में भी, और अगर आप लोग इसको बाइकाट कर देंगे तो Samsung लाइन पर आ जाएगा। और जो ये फ़ोन Samsung J two pro दे रहा है ना, सही बता रहा हूँ, अगर कोई और कंपनी अगर रियल में जो ये कीमत है इसकी वो फाइव थाउजेंड भी मेरे ख्याल से सेटिस्फाई नहीं करती है। बाकी आपको क्या लगता है नीचे कमेंट में ज़रूर बताइएगा। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद।
काफ़ी मेहनत से वीडियो बनाई है, एक लाइक और शेयर तो बनता है दोस्त, तो शेयर करना और सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलना।